नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ONLY NEWS NATION में। बड़ी खबर आ रही है किसान आंदोलन को लेकर, जहां आज फिर किसानों को भ्रमित करके इस आंदोलन को बढ़ाने की बात की जा रही है। जी हां, अभी-अभी विज्ञान भवन पहुंचे हैं किसान नेता। सरकार के साथ थोड़ी देर में शुरू होगी इनकी बातचीत। जी हां, कृषि कानून के मसले पर आज एक बार फिर सरकार और किसान संगठनों के बीच वार्ता होने जा रही है। पहले करीब सब, सवा महीने से किसानों ने दिल्ली की सीमाओं पर डेरा जमाया हुआ और कृषि कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। आज होने वाली बातचीत से कुछ निष्कर्ष निकलने की उम्मीद है। हालांकि सरकार कानून वापस लेने से इनकार कर चुकी है। क्या नए साल से पहले बनेगी सरकार और किसानों में बात? हाईलाइट पर जरा गौर करें। किसान संगठनों सरकार में हुई बा, हुई बातचीत आज अब कई राउंड की बात में बात में नहीं निकला नतीजा। किसानों ने अपने चार मुद्दे को सामने रखा। जी हाँ, स-, सरकार कानून वापस ना लेने पर अड़ी है। इस पर मैं कहना चाहूंगी कि क्यों ले सरकार कानून वापस और किसके कहने पर ले? वहां बैठे राकेश टिकैत जैसे लोगों के कहने पर, क्योंकि ये सबसे बड़े किसान हैं। क्या पता है इनको किसान के बारे में? ये है कौन? सरकार से किसान बिल वापस लेने को, को कहने वाले वहां बैठकर बस मौज उड़ा रहे हैं। ये देश को खालिस्तान बनाने पर तुले हुए हैं। ये आत-, एक, ये एक आतंकवादी हैं। आतंकवादी कौन होता है समझिए जरा, ये वही होता है ना जो देश को तबाह करने के लिए किसी भी हद तक जाता है। वैसे ही राकेश टिकैत जैसे लोग आंदोलन करके बस देश की बर्बादी करने में जुटे हुए हैं। इनको फर्क नहीं पड़ता कि देश इससे बर्बाद होगा या आबाद। ये सिर्फ खुद को दिखाने में जुटे हैं कि ये कितने बड़े किसान नेता हैं, जिनको शायद ये भी नहीं पता होगा कि किसानी होती क्या है। जी हाँ, किसान तो खेतों में अपने आने वाली फसल के लिए खेतों में मेहनत कर रहे हैं ताकि आने वाली फसल उनकी तैयार हो सके। इनके जैसे नहीं आतंकवादियों की तरह संगठन इकट्ठा करके मोबाइल टावर जलाओ, मोबाइल के तारों को जलाओ, कर्मचारियों को धमकी दो। ये इनका किसान, आप देख सकते हैं कि ये कितने बड़े किसान हैं। हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये किसान हैं कि ये आतंकवादी हैं। ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं क्यों ये वो लोग हैं, क्योंकि ये वो लोग हैं जो सरकार को अभद्र बोलते हैं, उनको धमकी देते हैं। जी हाँ, सरकार से बातचीत से पहले किसान नेता राकेश टिकैत का कहना है कि हमें उम्मीद है कि सरकार को कुछ ज्ञान प्राप्त हुआ होगा। हमारा रुख सरकार की वजह से अड़ियल हुआ है। सुना आपने, इनका रुख सरकार की वजह से अड़ियल हुआ है।
ये क्यों नहीं बताते हैं कि इनको यहाँ किसने भेजा है? ये पहले ये ये बताएं, तब सरकार पर उंगली उठाएं। और, और सुन लीजिए ये क्या कहते हैं, सिर्फ कारोबारियों के फायदे वाला है ये बिल, हम सिर्फ कानून वापसी पर चर्चा करेंगे। हम हमारी ओर से अब 26 जनवरी को ट्रैक्टर ट्रॉली निकलने की तैयारी की जा रही है। जी हाँ, इन्होंने ये सरकार को धमकी दी है कि 26 जनवरी को ये और ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर वहां पर पहुंच जाएंगे। किसान संगठनों और सरकार के बीच आज फिर बातचीत होनी है। बुधवार सुबह सिंघु बॉर्डर से किसान नेता विज्ञान भवन के लिए रवाना हो गए। कृषि कानून के मसले पर दोनों पक्षों में होने वाली हैं छठे राउंड की बातचीत। केंद्रीय मंत्री सोम प्रकाश का कहना है कि उन्हें उम्मीद है आज किसान आंदोलन खत्म हो जाएगा। सरकार किसानों के साथ खुले मन से बात कर रही है। जी हाँ, जो भी सुझाव आएगा उस, उस पर विचार किया जाएगा। सरकार के साथ बातचीत से पहले किसान नेता राकेश टिकैत का कहना है कि सरकार कानून वापस नहीं लेगी तो प्रदर्शन खत्म नहीं होगा। सरकार को कानून वापस लेना ही पड़ेगा, संशोधन पर बात नहीं बनेगी। ये है कौन जो इनकी बात सुनी जाएगी? सरकार पर अपनी चलाने वाले ये राकेश टिकैत पहले ये बताएं कि ये किसके द्वारा भेजे गए चालक हैं जो देश को, देश में आतंक मचा रहे हैं। कृषि कानून को लेकर लगता है केंद्र सरकार को घेर रही है, विपक्ष केंद्र सरकार को घेर रही है। ऐसे में राजनाथ ने पलटवार करते हुए कहा कि वो एक किसान परिवार में पैदा हुए, ऐसे में वो rahul gandhi से अधिक खेती के बारे में जानते हैं। कृषि कानूनों को किसानों की भलाई के लिए लाया गया है। किसान आंदोलन में शामिल किसानों पर खालिस्तानी समर्थक होने का आरोप लगाया जा रहा है। ऐसा पूछा गया था राज, राजनाथ सिंह से, तो राजनाथ सिंह जी ने कहा है कि किसानों पर इस तरह का आरोप नहीं लगाना चाहिए। हर किसान का हम सम्मान करते हैं, वो हमारे अन्नदाता है। राजनाथ सिंह ने कहा कि सरकार किसानों के साथ कृषि कानून के हर मसले पर चर्चा करने को तैयार है। नए नए कानून किसानों की भलाई के लिए है। अगर किसी को कोई दिक्कत है तो सरकार चर्चा को लेकर तैयार है। केंद्र सरकार की ओर से कई बार का ये कहा जा चुका है कि वो कृषि कानून वापस नहीं लेगी। ऐसे में किसानों से चर्चा कर उनकी समस्याओं का हल करने के तैयार है। बीते दिन गृह मंत्री amit shah पीयूष गोयल के बीच लंबे दौर की बातचीत हुई, जिसमें किसानों संग मुलाकात की रणनीति बनाई गई। किसानों की ओर से सरकार के साथ चर्चा करने से पहले ही एक जवाब भेजा गया था, जिसमें किसानों ने कहा था कि वो अपनी निश्चित चार मुद्दों पर ही चर्चा करना चाहते हैं, जिनमें कृषि कानून को वापसी, वापसी के तरीके, बिजली बिल से जुड़े कानून की वापसी, एनआरसी में प्रदूषण को लेकर बिल, प्रदूषण को लेकर बिल पर चर्चा और पक्की एमएसपी पर बात करेंगे। यहाँ साफ तौर पर क्लियर हो चुका है कि सरकार बात करने के लिए तैयार है, लेकिन फिर भी राकेश टिकैत और विनोद दुबे जैसे लोग सिर्फ इस देश में आतंक फैलाने का काम कर रहे हैं। जी हाँ, हमारे, हम बस इतना ही कहना चाहेंगे कि आप राकेश टिकैत और विनोद दुबो, दुबे जैसे लोगों के बारे में क्या सोचते हैं, हमें बताइए, बताइए हमें कमेंट बॉक्स में। वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में आगे बने रहने के लिए हमारे साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।
बहुत जल्द आ रही है ओनली न्यूज ग्रुप की news magazine the news ocean, जहां आपको मिलेगी हर खबर सच की तह तक।